नमस्कार, स्वागत है आपका SONA KITCHEN में। आइए एक और नई रेसिपी बनाते हैं।
आज हम मक्के के आटे से पराठा बनाएंगे। आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। 1 कप मक्के की आटा, गेहूं का आटा आधा कप, हल्दी पाउडर 1 चम्मच, देसी घी 1 कटोरी, नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन 1 चम्मच। इन सबको हम ले करके अच्छी तरह से आटा लगाएंगे और पराठा बना करके दिखाएंगे। सबसे पहले 1 कप मक्के की आटा लेंगे, बॉल में डालेंगे। मक्के की आटा कहीं पर बढ़िया मिलता है, कहीं बहुत मोटा रहता है। अगर मोटा वाला आ गया है तो उसे थोड़ा चलनी से चाल लें। उसके बाद इसमें हम गेहूं के आटा मिलाएंगे आधा कप। अब इसमें अजवाइन डालेंगे आधा चम्मच। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हल्दी पाउडर आधा चम्मच डालेंगे। उसके बाद इसमें 1 चम्मच, इसी छोटी चम्मच से 1 चम्मच देसी घी डाल देंगे और डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आटा को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से इसमें घी भी मिक्स हो जाएगा। देखिए अच्छी तरह से आटा मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके आटा लगाएंगे। एक कटोरी इसमें पानी लग गया है। इसको इसी तरह से मिलाना है। एक कटोरी पानी इसमें लग गया है आटा लगाने में। अब आधा कटोरी और है। अब इसे भी हम डाल करके अच्छी तरह से मिलाएंगे। आटा बढ़िया से लग जाएगा। उसके बाद इसको 5 मिनट इसी तरह छोड़ देंगे ढक करके। 5 मिनट के बाद में इसको हम पराठा बनाना शुरू करेंगे। देखिए आटा बहुत बढ़िया से लग गया है। अब इसको 5 मिनट के लिए हम रख देंगे। उसके बाद पराठा बनाना शुरू करेंगे और थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा 5 मिनट में। देखिए आटा कितना बढ़िया सॉफ्ट हो गया है। अब इसको हम बॉल बनाएंगे और इसको बेल करके पराठा बनाना शुरू करेंगे।
बॉल बनाने के बाद में इसको हम अच्छी तरह से रोटी के तरह बेलेंगे बेलन से। बेलने के बाद में इसमें हम देसी घी लगाएँगे। देसी घी लगा के इसको पराठा बनाएँगे। सबसे पहले आटे को गोल रोटी के तरह बेलेंगे और इसको रोटी जैसा बनाएँगे। उसके बाद इसमें असली घी लगा करके इसको एक फोल्ड करेंगे, फिर उसमें थोड़ा घी लगाएँगे। उसके बाद फिर इस तरह से इसको बेल करके पराठा बना लेंगे। मक्के के आटे से पराठा जब भी बनाएँ, देसी घी से बनाएँ, इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाता है और बहुत tasty लगता है। मक्के का आटा थोड़ा फटता है, इसलिए साइड साइड में इस तरह से उसको पकड़ करके दबा दें, ठीक हो जाएगा। देखिए अब पराठा जो है हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम तवे पर पकाएँगे, देसी घी डालकर पकाएँगे। बहुत tasty पराठा बनता है और बहुत आसान भी है बनाना। इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें। तवा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसको एक साइड पकाएँगे, उसके बाद इसको पलटी करके दूसरी साइड इसको पका लेंगे। फिर इसमें देसी घी लगाएँगे। देसी घी लगाने के बाद इसको दोनों साइड अच्छी तरह से पका लेंगे इस तरह से। देखिए दोनों तरफ इस तरह से घी लगा लेंगे। देसी घी घर का बना हुआ घी है। फिर इसको इस तरह से पलटी करके पकाना है। एक साइड पक गया है, अब दूसरी साइड पकाना है। देखिए पराठा कितना बढ़िया दिख रहा है। जैसा दिख रहा है वैसी बहुत tasty भी बनता है। इसको आप किसी भी सब्जी के साथ खाइए, बहुत tasty लगेगा। देखिए एक पराठा हमारा तैयार हो गया है। आइए अब दूसरी पराठा भी बना लेते हैं। कितना बढ़िया बना है देखिए, मैंने कैमरे के सामने दिखाया है। देखिए अभी तवा गरम है। अब दूसरी पराठे को भी इसी तरह से डाल करके दोनों साइड पकाएंगे। पकाने के बाद आइए दिखाते हैं। देखिए एक साइड पक गया है, इसे भी अब दूसरी साइड पकाएंगे। अब इसमें देसी घी लगाना शुरू करेंगे। देसी घी लगाने के बाद इसको भी इसी तरह से दोनों साइड पका लेंगे। उसके बाद इसे हम सर्व करके दिखाएंगे। मक्के के आटे का बहुत बढ़िया पराठा बनता है। थोड़ा फटता है लेकिन ये बहुत अच्छा और बहुत tasty बनता है। एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें। बनाने का बहुत आसान तरीका मैंने बताया है।
देखिए दूसरी पराठा भी तैयार हो गया है, कितना बढ़िया बना है। आइए अब इस पराठे को हम निकाल कर दिखाते हैं। देखिए मक्के के आटे की पराठा तैयार हो गई है। इसे किसी भी सब्जी के साथ में खा सकते हैं। मैंने बैगन आलू के सब्जी के साथ दिखाया है, आप किसी भी सब्जी के साथ इसे खा सकते हैं। मैंने मक्के के पराठे के साथ में पनीर की सब्ज़ी भी दिखाई हूँ। पनीर की सब्ज़ी की रेसिपी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं मेरी इसी चैनल पे। मेरी इस रेसिपी को देखने के बाद एक लाइक तो बनता है। इस रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इस चैनल में पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इस तरह की नई नई वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.